नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Ingredients Inside में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि कोई भी मेडिकल प्रोडक्ट की जानकारी हो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मेरा नाम है डीके, मैं हूं एक रिसर्चिंग फार्मासिस्ट मुंबई। रिव्यू कर रहा हूं candiderma plus cream. Candiderma plus cream क्या काम करती है, कैसे काम करती है, क्या है इसके इफेक्ट, साइड इफेक्ट, सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा, तो एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ग्लेनमार्क कंपनी इसे मार्केट कर रही है और इसमें तीन ही दवाइयां डाली गई हैं। डॉक्टर्स इसे खाज, खुजली, इचिंग, इरिटेशन और फंगल इन्फेक्शन के लिए प्रिस्क्राइब करते हैं। candiderma plus cream 20 ग्राम की ये ट्यूब है और ऑलमोस्ट 129 रुपीज की ये क्रीम है। तीन दवाइयां इसमें डाली गई हैं, क्लोट्रीमाजोल, बेक्लोमिथासोन और नियोमाइसिन। तीन दवाइयां डाली गई हैं, क्लोट्रीमाजोल, बेक्लोमिथासोन और नियोमाइसिन। पहली दवाई जो डाली गई है clotrimazole anti fungal anti infection का काम करती है। जैसे ही आप इस क्रीम को उस जगह पर लगाते हैं जहां पर भी आपको इचिंग, इरिटेशन और फंगल इन्फेक्शन रहता है, क्लोट्रीमाजोल क्या काम करता है, एंटी फंगल का काम करता है, उन कीटाणुओं को मार डालने का काम करता है जो भी आपको फंगल इन्फेक्शन, खाज खुजली देते हैं। दूसरी दवाई जो डाली गई है वो है बेक्लोमिथासोन। बेक्लोमिथासोन एक स्टेरॉइड है। जैसे ही आप इस क्रीम को उस जगह पर लगाते हैं जहां पर भी आपको खाज, खुजली, इचिंग, इरिटेशन होती है, फंगल इन्फेक्शन के पेशेंट्स यूजुअली क्या कर देते हैं कि इन्फेक्टेड एरिया, अफेक्टेड एरिया को बार बार इचिंग कर करके उस एरिया को जख्म बना देते हैं, जिसकी वजह से प्रॉब्लम और बढ़ जाती है। तो बेक्लोमिथासोन क्या करता है, एक अच्छा आ, मैं समझता हूं एक अच्छा इंग्रेडिएंट है जो इचिंग को उसी वक्त रोक रोक देता है, खाज खुजली के एहसास को उसी वक्त रोक देता है। तो अच्छा इंग्रेडिएंट डाला गया है बेक्लोमिथासोन भी, जो एहसास को रोक देता है खाज खुजली के, लेकिन फंगल इन्फेक्शन में कोई काम नहीं आता है, जिसकी वजह से इचिंग नहीं होती है और जख्म भरते जाते हैं और फंगल इन्फेक्शन ठीक होता जाता है। तीसरी दवाई जो डाली गई है वो है एंटीसेप्टिक दवाई है, नियोमाइसिन एंटी एंटी इन्फेक्शन और एंटीसेप्टिक, कीटाणुओं को मारने का काम करती है, फंगस को मारने का काम करती है, जो भी फंगस आपको खाज खुजली, इचिंग, इरिटेशन देते हैं, और जख्म भरने का भी काम करती है नियोमाइसिन। तो ऑल इन ऑल जो तीसरी दवाई डाली गई है नियोमाइसिन, बहुत ही अच्छी और कारगर डाली गई है। 129 रुपीज की ये क्रीम है और आपको इसे दिन में दो बार लगाना है, सुबह और रात। बहुत ही कम साइड इफेक्ट्स हैं इस क्रीम के। और ऐसे दिखती है candiderma plus cream. कैसे इस्तेमाल करना है, दिन में दो बार, सुबह नहाने के बाद और रात को सोते समय हल्के गीले टावल से अफेक्टेड एरिया को पोंछ के फिर से लगाना है आपको candiderma plus cream. दिन में दो बार लगाएंगे। और अगर आपको खाज खुजली फंगल इन्फेक्शन का प्रॉब्लम है तो एक बात का ध्यान दीजिए, अकेली candiderma plus cream कारगर नहीं है पूरा फंगल इन्फेक्शन ठीक करने के लिए, आपको और भी प्रॉपर इलाज करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सिर्फ candiderma के भरोसे फंगल इन्फेक्शन या खाज खुजली, इचिंग, इरिटेशन ट्रीट कर रहे हैं तो एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि अकेला ये कारगर नहीं है। अगर आप सिर्फ इसके दम पे काम कर रहे हैं तो फंगल इन्फेक्शन वापस आ जाएगा जैसे ही आप क्रीम बंद कर देंगे। तो एक प्रॉपर ट्रीटमेंट कीजिएगा जिसके दम पे आप प्रॉपरली यूज कर, जिसके दम पे आप प्रॉपरली काम कर सके। candiderma plus cream आपको श्योरली फंगल इन्फेक्शन के अगेंस्ट बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगा बिना किसी साइड इफेक्ट के। आज के लिए इतना ही दोस्तों, शुक्रिया।